राम राम उख्याजी राम राम ठेकेदार जी राम राम बैठो एक आखरी आउसर लेके आयाओं बट्टा लगाने दीजिए क्यों फाइदा को रहे हो आप जैसे ठेकेदार इट बनाने के चक्कर में हमारे गाउं की उपजाओ जमीनों को खुट डालते हो पडोसी गाउं के किसान अब रो रहे हैं पूरे गाउं को माला माल भी तो किया था सभी को काम धंदे लगा दिया था किसान फसल से नहीं कमा शकता उससे कही गुना ज़रा पेसा वो भट्टे पर काम करके कमा शकता है थेकेदार जी मैंने पहले भी आपको बताया था कि मेरे गाउं में अगर भट्टा लगाना है तो मिट्टी भार से आएगी और 20 से 25 साल तक यहां पर भट्टा चलाना होगा ये नहीं कि 2-3 साल भट्टा चलाया और जमीने खराब की और दूर भाग गए देखो मुख्या जी इसमें मेरा नुकसान है इतनी कमाई नहीं है तो मैं भी सहमत नहीं हूँ देखो मुख्या जी मैं आपकी अलग से जेब भर दूगा क्यों उसर खोरे हो आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे एमान से सोधा करते हुए और आज के बाद ऐसा प्रस्ताव लेकर मेरे गाउं में कदम मत रखना अब हटोगे तो शाड़ू लगा दूँ सोधा कराऊ न हो गया न अब तो आपको जाने की देरी है देखो भाई काम तो इन्होंने बहुत गंदा किया है हमारे गाउं की इज़द मिट्टी में मिला दिये है और फैसला यही है कि इनको समाज से भार कर दिया जाए हाँ और मुक्या जी आपकी बेटी नीची बस्ती के लड़के के साथ रोज गूमती फिरती रहती है अगर वो उसके साथ बाग गई तो क्या यही पैसला आपको मंजूर होगा ये क्या पकवास कर रहे हो जबान खीच लूँगा अगर ऐसी पानी बोली तो पानी मैं नहीं गाव के पूरी और तो के मुझ से निकल रही है ये बाते मैंने नहीं बनाई है मैंने भी जो सुना वो ही बोला है मुक्या जी के बार में ऐसे कैसे बोल सकते हो जरम नहीं आती तुम्हें हाँ अभी कुछ हुआ ही नहीं आप एसे कैसे बोल रहे हो अगर तुम्हें फेसला मंजूर नहीं है तो कुछ भी बोल दोगे और वो भी मुक्या जी के बारे में है काकी तुझे तो गाउं की हर ख़बर रहती है तो क्या ये बात सही है हां सही है चोरा-चोरी बिन्ना काम बात भी करते हैं तो असुब है और फूलन तो घंटों घंटों उसके साथ घूमती है आजकल के लोग तो सब का ध्यान रगते आप तो गाउं के मुख्या हो अगर दाग भी लग दिया तो मिटा नहीं पाओगे जल्दी करो राना वकत नहीं है अप अरे फूलन आने में देर कर दी बेटा वो क्या है ना बापू पार्टी कुए में गिर गई तो निकालने में बखत लग गया अगर एक बार ये अपने मुझसे हां के दे तो शंती हो जाएगी अरे ये कोई ना थोड़ी करेगी क्यो बेटा फूलन ना तो मैंने इसको कपका कर दिया बापू फिर में आ जाता है बार बार आपका बखत खराब करने मारी चूती अरे फूलन क्या बोल रही हो बेटा ये यही कि मैं इसे साधी नहीं करूंगे बापू अरे रुक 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 इदर आ क्या कमी है इस इंसान में बता कमी कमी तो बहुत है इसमें पर खूबी ढूडने जाओ ना बापू तो एक भी ना मिलेगी अरे बेटा मैं पूरे गाउं की लोगों का फैसला करता हूं मेरा फैसला कभी गलत हुआ है ये फैसला बदल दीजे बापू कहीं गलत न हो जाए तु मेरे से उपर जाने लगी मने लांके जिंदगी मारे को जीनी है बापू थारी ही जिंदगी सावाने के लिए सब कुछ कर रहा हूं थारी जिंदगी में कभी दुख नहीं आवे और कोई भी चीज की कमी नहीं आवे एक बाप होने का फर्ज़ दागर रहा हूं गलती थोड़ी करूँगा पर मारे भी ते कोई पसंद रहे बेटी तुम लोग पसंद तक ही सोच पाते हो जो चंद दिनों के लिए होती है लेकिन हम तुमारे जीवन भर के लिए सोचते हैं पर बापो जो पसंद नहीं उसके साथ जीवन जोड़ना ऐसे जीवन जीने में खुशी कहा मैं किसी और को पसंद करती हूं बापो जिसको तुम पसंद करती हो उसके बार में पता है तुमें भेड बक्रिया चराता है वो और रहने के लिए एक छोटी सी जोपणी आटा भी मांग के लाता है उसके साथ खुश नहीं भूखी मरोगी भूखी और वो नीची बस्ती का है पर है तो इंसान ना बापो अरे तुम जे उसके साथ चेली गई ना तो मैं तुम्हारे घर तुमसे मिलने भी नहीं आ सकूँगा और मेरी गाव में सिर बेस्ती के अलावा कुछ नहीं रहेगा आप मता ना बापो मैं मिलने आजाय करूँगे आपसे बार बार लगता है तुझे बेच्चत होने के लिए ही पाला है मैंने छोड़ बापो एक बात कान खोलके सुनले हम लोग इच्चत के लिए जीते हैं और उसको बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं और रही बात शादी की जो मेरी मर्जी होगी वही होगा बापो पापो क्या कर रहे हो बापो दरवाज़ो खोलो बापो ये वेलत है, अन्याय है बापो, मैं उसके भीना नहीं रे सकती बापो चुप, अब तु मर भी नहीं सकती मेरी मरजी के पेना अगर ये भार निकली ना, तो तेरी आत्मा भार निकाल दूँगा काकी, अब तो मैं जल्दी ही जीवन खेलाऊंगा तब तो मैं चार दिन भूकी रहूंगी अरे, भूकी रहकर मर गई तो मेरी शादी फिर से मुश्किन में पड़ जाएगी तू तो खाती पिती रहा कर डोखरी कर दो तो तो में जाएगी कियों रबली, फूलन नही आईए क्यों पर सो तीज को फूलन का रानाची ब्या है जल्दी जल्दी हाच चलाओ रतना भाई अभी तुम मुख्या गाड़ा भरके लाएगा कल गाओं की सारी ओरतों को बुलाओ बहुत अनाच साफ करना है जाओ देखो कामकाच कैसे चल रहा है देख के आओ अरे पुषपार तु क्या पेनने वाले फूलन की साधी में मा नया बेस लाई थी वो पेनोंगे जल्दी करो काम जल्दी करो जाओ सबको नोता देकर आओ गाओं में जाकर सबको नोता दो तेरी सहरी की शाथी है तुभी थोड़ी मदद कर ले अच्छा सुनो वो मेंदी ले के आओ अरे मगू मैं तेरी गर आ रहा था मुक्या जी के छोरी का तीज का भी वहा है तो मुक्या जी ने सभी को निवतर देने के लिए घर पे बुलाया है अरे भागी खुल गए मेरे इतना शुक का मुझे सबा अभी चलो मेंदी मारे को पता है फुलन तू राणा के साथ खुश नहीं रह पाएगी लेकिन क्या भेरा के साथ गरीबी सहकर जिन्दगी वर खुश रह लेगी गरीबी अमीरी तो जीवन में आते जाते रहते पर प्रेम तो एक पार हो बे और मैं उसके बिना ना रह सकू सोच ले फुलन अभी तो उसर है अगर अब गलती हो गई तो जीवन में ठारे को प्यार के लिए रोना पड़ेगा पापुने सारी तयारी कर लिये मारे को समझ मैंने आरा मैं क्या करू तू चिंदा ना कर मैं हूँ ना चल मैं आती हूँ बैठ तू कर दो दो अरोर आजी मेंत गारशानने यहांगे इत्ती भागते रे मुख्या भाग दी, इज्यत उतार के भाग दी, अब गाउं में क्या मुद दिखाएगा, ये भगवान क्या समय आ गया, तेरी रुगाई के साथ में इसका भी गला दबा के मार देनी चाहिए थी, करम चली के भाग में कुछ जादा ही जीना लिखा था, इत्ती तेश भागी नहीं कभी, अरे इससे पहले भागी कहा, पहली बारी तो भाग रही है, ना आओ चड़ो, आरे पर पानी के रास्ते कब पहुँचोगे, मुख्या जी के आदमी पकड लेंगे, पानी के उस पार पहले माता जी के मंदिर में शादी करेंगे, फिर आगे पक की सहीली को थारे साथ चोड़ रही हूँ, इसका उमर बर खयाल रखना, कभी शिकायत का मौका नहीं दूगा, तुम भी अपना खयाल रखना फूलन, ओ बहरा का जिन्दगी पर साथने बाना, तुम्हारे से मिल लावे की ना, ऋब हो मिल पर मेंद़ है की साथने फिका झाला ख़कर जीन दूंगाईS, कि सुम्हारे से शपत्स का उतल रही हूण। मुलन गर लग रहा है अरे अभी तो जिन्दगी का खेल शुरू हुआ है अभी तो बहुत सी कठिनाईयों का सामना करते हुए लड़ना पड़ेगा हमें मैं तो मैं कहीं खोना दो फेरा मैंने सुना है मां के उस मंदिर में जो भी बंदन बंदते हैं न उन्हें आस्तब दुनिया की कोई ताकत अलग नहीं कर पाई है फिर तो मैं सारी कठिनाईयों का सामना कर लूगे एए चलो सभी जागे टुंडो चलो चलो हुआ है हुआ है हुआ है झाल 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 जोसी प्यास रिमा की प्यास पाज में ता दूमा का जो रहा है करा हो दूखो दूख सिंगे इस मा के मंदिर में जो भी बंदन बंद है उसे तोड़ना विनास करी होगा आपका उबेस उन्ने नियाय हम यहां हमने हमेशा नियाय किया है खून खराबा नहीं नियाय करेंगे अच्छा तो अपने गाउं के छोरे का पक्ष ले रहे हो नहीं मै तो आपकी गाव के बिटी को बचा रहा हूं फैसला करेंगे फैसला यह है कि फुलन से मारी शादी होने वाली थी और ये हरामी उसे बगा कर ले आया पहले इसे मारूंगा और फिर फुलन से शादी करूंगा पर पर पहने इससे मार कर! रुपोर फैसला हम करेंगे रुपोर! रुपोर, रुपोर! पर खोई भी वेश्दिक आये दा, तो आके कदमों में खुर भागा! रुपोर! मेरी बात सुनो, रुपोर! रुप शिंगी, अब मुख्या को उतावये उचित नहीं है मेरी बेटी भागी है मुख्या जी पता है इसलिए सब के तरह पंचयत करना ही मार मर्यादा है तो फिर इनको कड़े से कड़ा दंड़ दो तो फैसला सुनिए अपनी परंपरा में बनाए गए नियम के अनुसार फैसला यह है कि साधी के समय भगा कर लाए गई लड़की को वापस सौंप कर जिससे साधी ते की थी उसी सही पंचयत के सामने साधी करवाई जाए और इस बच्चे का क्या उसे भी इसकी माँ के साध मार दिया जाए अरामी इतना सब कुछ कर लिया तुमने मुख्या जी इसी गटना पहली बार सुनी है इसके बारे में क्या निने लिए क्योंकि यह पेट से भी है तो अंतिम फैसला यह है कि इन दोनों को गाव से बाहर निकाल दिया जाए अब इस नियम के बंदिशों के बारे में सुनिये मालिक हमें फैसला मंजूर है फूलन ए फूलन पूलन आधी रात में यह ओ खाना चाहिए मुझे पता होता कि फूलन आ रही है तो मैं जल्दी आ जाता पर क्या करें सरकार पूश्रती नहीं देती आज सर्वे करने गया था तो आते वकर दोस्तों के साथ बैठ गया अब तुझे तो पताईए कि उनके साथ बैठने के बाद आने कहां देते आजा अंदर आजा अरे आजा भूप नहीं मीटा नहीं है क्या आजा आजा उस कोटी में आटा पड़ा है ले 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 तूँची बश्ती की है बैरा से स्वाधी करके तो चूत नहीं हुई है जा ले ले कि इतना आसान आटा कहां मिलता है या तो कमाना पड़ता है या फिर मर्दों को खुश करना पड़ता है मास्टर देवता का रूप होता है जो इंसान को ग्यान देकर उसके जीवन में भूख मिटाने का रास्ता दिखाता है लेकि दूप देवता नहीं तानाओ तानाओ घप अज़ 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 आ आ झाल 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 मुझे नहीं मैंने मारा आटे के बदले इच्चत मांगने वाले सभी को मारा मैंने आटे के बदले इच्चत मांगी तो मौत दे दी और तो की इच्चत लूटने का ठेका ले रखी उन्चार हरामी ठेके दारों को अग्वार लिये क्या किया तुन्हें आटे कुछी दिन चीरे के बचे थे वो भी चील लिये और तुझे मार ने की क्या जरुवत्ती आटा नहीं दिया तो आपस आ जाती मारी दिया इतने दिनों से मुझ पर लगा रखी बुरी नजर एक न एक दिन तो हटानी ही थी अरे तो कुछ दिनों वो सेंट कर लेते हैं मारी दिया क्या करूँ क्या होगा क्या होगा क्या होगा क्या है क्या है ऐसे गुलाम बनकर कितने दिन तर जीत देंगे तो हम जीने भी नहीं देंगे माल देंगे हमें तो इज़्जत के लिए मरना पड़े तो मैं मरने के लिए तयार हूँ अरे दिबाख ध्राब हो गया जिना क्या सोच जके क्या है आटे के लिए माल देना अरे मुझे पता होता था तो मैं तुझे जानया नहीं नहीं देता कम से चोरी करके लिए आता आता ओ पक्ड़े जाते तो अरे तो मार खाले था लेकिन आठा तो लेका था, मार के ही आ गई, इस बच्ची को तो जीने देती, इस बच्ची के बारे मैं तो सोचा होता, वो गाउवाले हमारे साथ साथ इसे भी मार देंगे, मैंने क्या किया बापू, गाउवाले मुझे क्यों मारेंगे, मैं भूकिसों को इसलिए, ऐकाम करें, हम तिनु कुए में कोच के अपनी चान दे रहेते, हाँ, हाँ, चलो, आदम हत्या करना समस्य का समधान नहीं होता, हमने कोई गलत नहीं किया, बल्कि गलत करने बाले को मिटाए है, चलो तुम चाब, चलो, मैं नहीं चाऊंगी, तुम्हें डर लगता है तुम जो मैं ये लड़ाई लड़ूंगी मैं करी नहीं जाओंगी मा मैं ये रुकूंगी जाओंगी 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 ख़ड़ो मुझे, ख़ड़ो! क्यों, गाउँ के अन्न दाता तुब पसंद थे, क्यों मारा उनको? बोल, क्यों मारा उनको? अरे, क्या वकीलों की तरह बयान बाजी कर रहे हो! इन डाक्षर शो ने आज की रात को काली और खुली रात बना दिया है। आज इने जलाकर इस गाव में उजाला करना होगा मुख्या जी, उजाला, हम फैसला कर रहे ना, तुम तो सिर्फ कानून की पाल ना करो, अरे ऐसे कानून को तो मैं आपने जूते के नीचे लगता हूँ, कानून, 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 जला दो ऐसे कानून को भी इनके साथ, बस क अरे पहले कारण तो पूछो मारने की क्या वजे थी वजे वजे ये थी क्यों ठेकदारों ने इन्हें काम नहीं दिया तो इस अपनी दुगाई को बेच कर उन्हें मरवा दिया लेंकिल मेरी मा तो आटाल आने गई थी चुपो जागो इस बच्ची के लिए फैसला करना होगा कोई भी बीच में बोला तो उसे दंड़ दिया जाएगा ए औरत तुने चार ठेकदारों को क्यों मारा बोल बोलती क्यों नहीं अरे मुख्या जी गुना करने के बाद इंसान की नजर जुकी हुई होती है बोलने की हिम्मत कहा नजर तो इच्चत लूटने के बाद जुकती है पर मैंने जो किया अपनी इच्चत बचाने के लिए किया ताकि गर्व से सर उठा कर जी सकूं चलिए खारा खाले वे भेरा दोनों इंदर आओ बहरा तुझे कितनी बार का है कि तेरी लुगई को भी काम पर ले कيا पर तुझ मेरी बाच सुनता ही नहीं अंदाता की बात नहीं मानने का मतलब काम से छुटी मालिक आप काम नहीं करपावेगी मालिक इसने कभी काम निहीं किया मालिक अरे काम किसको करवाना है ये जो कुर्शी पढ़िये खाली, इस पर बैठना है, मेरा सहियोगी बनकर मालिक, आप तो अनिताता है मालिक, सब का पेट बते हैं आप से हाध जोड कर बिंती है मालिक, हम पर भी थोड़ी कृपा कर दो मालिक वो क्या है न, घर में छोटी बच्ची है मालिक अरे तब ही तो कह रहा हूँ दोनों काम पर आओगे तो मजदूरी भी तो जादा मिलेगी बेरा और मुझ में क्या फर्ग सब मर्द एक ही तो जैसे होता है मेरी शर्थ मंजूर नहीं हो तो कल काम पर मता ना पांस दिन के मजदूरी भी गई और काम भी कल से में नहीं आँगे चाते वकत ही खाना ले जाना वो कई दिन से थारे पर नजर गडा कर बैठा है इज़त लूटना चाता है वो रागस मैं कल से उसके काम पर नहीं जाऊंगा सुना एक ठेके दालोर है शिवा बहुत शादमी है कुसिस करो बैरा काम की तो कमी नहीं है वो क्या है न तुने गुना कर दिया और काम वाला न तुझे दंड दे रखा है इसलिए तुझे कोई काम नहीं देगा और काम दे भी दूँ तो पंच नाराज हो जावला पर एक रास्ता है तेरी लुगई को यहां काम पर बेज़ दे और उसे कोई पैचाने का भी नहीं और वैसे भी मेरे यहां तो सारी ओरतें काम करती है हाँ क्यों नहीं सारी ओरतों के साथ मैं भी काम कर लूँगी क्यों तो हुआ कि मालिक मारी मज़ूरी हाँ दुमाना मेरे या मज़ूरी चार-पांस दिन की साथ में मिलती है बड़ी रकम चल गर छोड़ दूगा ने मालिक मैं चली जाओंगी अरे चल आजा आजा चल अरे आजा क्या वह मलिक यह जगह से ही रहेगी यह ठीक है यहां कोई आता जाता नहीं है अरे रुको क्यूं जा रही हो अरत के वल अपने पती के लिए होती है जिसके साथ साथ फेरे खाकर साधी करती है ना कि हर मर्द के लिए अरे तुम कौन से साथ फेरे खाकर आई हो, भाग करी तो आई हो, मेरे साथ आजाओ, जिंद्गी बन जाएगी किसी को अपनी इज़्जद दे कर ऐसी जिंद्गी जीना औरत का धर्म नहीं है थोड़ी तेर के लिए मुझे पती समझ लो, क्या फर्क वड़ता है, सभी एक समानी दर है, उल्टा तेरे पती से साफ सुत्रा और उची बस दिक हूँ लेकिन मैं नीची बस दिक हूँ फुलन, फुलन, क्या हुआ, फुलन बहुलनार वो क्यों रही है तु तबे तु ठीक है ना तबे तु ठीक है ना झाल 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 जल्दी कर ये उठा और ढाल क्या जल्दी चाल जल्दी वापस आना जल्दी करो भाई वे तोड़ा आराम कर लू अरे आग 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 लग गई आग आग अरो आग अल्दी गाल क्युस्यों कालन रहा आग शंतर द्दी तोड़ाषा साव कुलल देखने करें राम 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 अरे तुम भी जाओ रे कल समय पे आ जाना दो तिन दिन काम है जाओ जाओ मालिक मारी मजूरी तुम जालरा गाउं के मुख्या की लड़की तेवर कैसे फीके पड़ गे तुमारे अच्छा गरीबी कोई बात नहीं हम है ना मालिक मारी मजूरी अरे यह क्या मैंने तुमारी जान बचे यह और उसके मतले कुछ नहीं सिर्फ मजदूरी भगवान आपका भला करे असिर्वाद के कोई कमी नहीं सब देते तुम कुछ और दे दो वो दे दो है रुक का दा रही है जान बचे यह मैंने नहीं देगी तुझे बर्दस्ती लूँगा रुक अज एसी घाइल करूंगा घर जाने लाइक नहीं रहेगी पुलर्ण नहीं मालिक जौड़ दो पुलर्ण बालिक भगवान के लेव से चोड़ दो मैं इसा पहर पढ़ता हूं बालिक है मालिक जौड़ दो पुलर्ण पुलर्ण बाग तु बाग बाग पुलर्ण आस तुम मरेगा पुलर्ण बुलाओ थे लोगा, बुलाओ जाओ जाओ तो कि अगयाओ, प्रेरा कोई काम निदेगा तो मारेगा, क्या? और काम के बदले? दो पुलाओ नहीं, तुझाल यहाँ से, चल तुझाल से फूलन बगवान भूखा तो नहीं मलने देगा लेकिन अगर कुछ गलत हुआ ना तो माप भी नहीं करेगा आज एक आउरत कह रहे थी स्कूल में खाना बनाने वाली बाई जी ने काम छोड़ दिया तो क्यों नहीं वहाँ बात करके देखें शायद वह जगही सही रहेगी देखो काम तो है और गाउं से बहुत सारी औरतों के नाम भी आया है और मुक्या जी ने भी कुछ नाम पर जोड़ दिया है पर एक समस्या है स्कूल में उची बस्ती के बचे जादा पड़ते हैं इसलिए चपड़ाची भी उची बस्ती करगा ताकि मट्की को भी चुए तो दिखत न हो ऐसे में तुम नीच मास्टर जी मैं उची बस्ती में जन्मी और वहीं पली बढ़ी हूं पर अब उमीद रती पर की भी नहीं लग दिया है जूटे बरतन मांज लोगी और उस बरतन में खायेगा कौन कोशीज कर सरकता हूं पर एक सर्थ पर अकेला रहता हूं सरकार चुटी भी नहीं देती बीबी से मिले महीनों हो गये चुटी के बाद रोज एक घंटा मेरे साथ ठहरना होगा काम से मेरे काम से अरे कहां जा रही हो चुटी के बाद आती हूं अभी बच्चे देरिश आएंगे एक घंटे बाद किसने देख लिए तुना करे चाली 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 इसे गंदा खाना नहीं खाते गुड़िया खाना खाने देमा कावकार फैसला हम मुख्या लोग करते हैं और दंड भी हम देते हैं उन्हें मारी देना यह सरासर गलत कदम है मेरे हिसाब से इन्हें जला देना चीए जला देना चीए जला देना चीए पाना चीए जला पाना चीए यह चीए करता चीए और पाना यह पाना आसके दो तो दिने आप जाइ़ीं जाइ़ीं। इने आप जाइ़ीं। मुख्या जी नहीं मुख्या जी इस शिकार में तो आपकी लुगाई भी बच नहीं पाई है तुम लोग पंच बनकर बैठे हो आज अमीरी की वज़े से और अमीर बनाया हमने अपना जमीर बेच कर अब आप ही बताईए अगर काम के बदले में आपकी लुगाई की कोई इसत मांगे तो उसे माप कर देना चाहिए जिन्दा जगा देना चाहिए और इस औरत ने जो किया वह सही किया या गलत तो सही करने वाला क्किया अध्या करने वारा दंड का भागिदार होता है और दंडा में 11 मन कओ बूत्रों को दाना नालकर आपका प्राइस चित करना होगा कर दो हम उची बस्ति के होकर भी अपनी इज़ट लुटा तरे और इसने और इसने हमारी आखें कोल दी और मुख्या जी अब इनके लिए भी कोई तो नियम होगा ऐसे नियम में इन्हें गाह में समिल किया जाएगा कर दो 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 झाल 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 झाल